साहेवगंजिला मंड्रो प्रखंड के लदोहनी पहाड़ गाउं में इंद्रा गांदी अवास योजना के तहत वर्स 2013 में 18 घर बनाए गए जिसमें कुछी महिनों के बाद सभी मकानों की दिवारों में दरार आ गई जिसके कारण सभी लोग पक्के मकानों को गोबर और मिट् मैं शिखाँ यह है मेरा पाड़िया समधार कब बना था किटना साल हुआ तीन साल हो गिया और कितना घर बना था अटारा कुछी इन्साहिव और अभी शहीं है घर या फटरा शेहिने क्या हुआ हुआ पाठ्रा है कटराब कृशने में दिखा पढ़िया लग लग टाली में दिन पटना दिन लोग, कितना दिन में पट गया था बनाने के वाद ? क्या क्या दिया था ने लोग्त वाद कर देन अन्यकुमेटर रुगरती दिया था बालूं। उसके बाद जांच में कोई आया गर बनने के बद आपको घर सही है कहां सही सब तो गर्दी लगावा है गर्दी में टाई जोड़ा है जब जुड़ा हो रहा था तो आप नहीं थे लेकिन सब बनाए तो आम बोलने से घुशा गया नहीं सब घर ऐसे जोड़ा है तो फट गया है आपका घर नहीं तो पड़ा इन गया है इसमें आप सोते हैं चोड़ें थे लिकिन डर से उदर गए गी अवह बहुत चलते लगें मैं भी इसी समुदाय से हूँ इसलिए मैं और मेरे समुदाय के लोग यह चाहते हैं कि आवासों में लगी सभी सामिग्री की जाच कर सभी आवासों की मरम्मत की जाए इसलिए आप सभी वीडियो देखने वालों से मैं बिंती करती हूँ कि मंद्रो प्रखंड के वीडियो रोशन कुमार सा को मुबाइल नंबर 9430253993 पर कॉल करके दवाब बनाया मैं सिखा कुमारी पहाडे जिला साहिब गन जारखंड से इंडिया आनहट के लिए आप से प्रखंड अजा आनह到ं जब। जऑ κάलार झाव जाओ रू करते हूँ, आनहार चांनों, कानले high-poción प्रखंड मोश्ड आनसाओ ay यीड़ोववववववववव. झाल झाल